तो स्वागा था आप सभी का हमारे चैनल पर आज की वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपके दो मिनिट लूँगा कि एक तो सबसे पहले मैं माफी चाहूँगा कि ये वीडियो आने में काफी समय लगा तब ये थोड़ी खराब हो गई थी एक दो दोस्तों ने ये भी का कि भाई तो ने कोरोना की जो है एक्स्प्लाइनेशन सही से नहीं दी तो वह बुरा मान गया उसने अपने चोटे भाई को भेज दिया बदला लेने तो खेर अब जो भी है क्या कि आजाए दूसरी बात है कि मैं आप सबको बहुत ही दिल से धन्यवाद देना चाहता हूं कि ब बताएं तो आज जिस हम टॉपिक के बारे बात करने वाले हैं वह है पॉल्यूशन तो एक्चुली पॉल्यूशन मेंली तो तीन टाइप का होता है लेकिन इसके 6 से 7 टाइप है वह हम इस सीरीज में सीरियल वाइज जो है वह पता करेंगे जैसे कि हम जानते हैं मिक्स हो जाएं तो एर पॉल्यूशन वाटर में जब वाटर पॉल्यूटेंट्स मिक्स हो जाएं तो वाटर पॉल्यूशन या सॉइल के अंदर जब जैसे पैस्टिसाइट्स या कैमिकल्स आ जाएं तो सॉइल पॉल्यूशन इसके अलबाद दो पॉल्यूशन और हैं जो से नहीं बल्कि हमारे senses के लिए हैं जैसे जिसमें एक है noise pollution और दूसरा है light pollution तो अगर हम इन सभी चीजों को जोड़ कर देखें तो total 5 type के pollution हो जाते हैं पहला water pollution दूसरा air pollution तीसरा soil pollution चौथा noise pollution और पांचवा light pollution इसके अलावा ocean pollution या radioactive pollution या land pollution रिवर पॉलूशन यह सभी इनहीं के सब पार्ट्स हैं जिसके बारे में हम detail में बात करेंगे अलग-अलग examples के साथ हम लोग काफी टाइम से मतलब 6th 7th class से ही हम पढ़ते हुए आई हैं कि air pollution क्या होता है water pollution क्या होता है तो उस चीज पर ना जाके हम stories के थूरू देखेंगे कि कौन सा pollution क्या होता है और उसने past में कैसी problems create करी है या फिर आने वाले टाइम में वह और कैसी problem create कर सकता है तो इस series के साथ जोड़े रहिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि जैसे ही नई वीडियो आए आपको उसके बारे में जरूर पता लगे धन्यवाल